इधर नेताजी का चल रहा था इलाज तो उधर अखिलेश को मिली झटका देने वाली न्यूज। सपा को यह किसकी नजर लगी? एक के बाद एक लग रहे झटके, सपाई बोले भगवान रहम करो। अखिलेश यादव पिता की सेहत को लेकर चिंता में डूबे थे और इधर साजिशों ने असर कर दिया। एक तरफ हर संभव मदद का भरोसा मिलता रहा और दूसरी तरफ उन्हीं लोगों ने चोट भी पहुंचा दी। सपा को न जाने किसकी नजर लगी है। नेताजी अस्पताल क्या गए कि साजिशकर्ता साजिशें करने लगे। नेताजी अस्पताल में भर्ती हैं और अखिलेश यादव नेताजी की चिंताओं में डूबे हैं। ऐसे वक्त में पार्टी को बड़ा झटका देने वाली खबर मिली तो फिर सन्नाटा पसर गया। किसी को यकीन ही नहीं हुआ कि ऐसा भी हो सकता है। चुनावी दौर में इतना बड़ा झटका लगेगा, इसका अंदाजा खुद अखिलेश यादव को भी नहीं था। ये वक्त ऐसा है जब 2024 के लिए रणनीतियों पर ध्यान दिया जाए, लेकिन नेताजी के खराब स्वास्थ्य की वजह से पूरी पार्टी परेशान है। ऊपर से बीजेपी की साजिशें भी अब चरम पर हैं, क्योंकि पता है नेताजी पर सबका ध्यान है तो मनमानी करनी है कर ली जाए। बताएंगे कि आखिर क्या झटका पार्टी को लगा है, लेकिन पहले बताते हैं कि नेताजी की तबीयत अब कैसी है और डॉक्टर्स का क्या कहना है। ताजा हेल्थ बुलेटिन की माने तो नेताजी को अब सीसीयू से आईसीयू में शिफ्ट कर दिया गया है और उनकी स्थिति पहले से बेहतर बताई जा रही है। अब बात करते हैं नए झटके की, तो पार्टी का एक बड़ा मुस्लिम नेता बीजेपी का दामन थामने वाला है और नेता ने सपा से मोहभंग का दावा करते हुए तमाम तोहमतें भी लगाई हैं। दरअसल UTTARPRADESH में बीजेपी का पसमांदा मुस्लिमों को साधने का दांव सफल होता दिखाई दे रहा है। मुस्लिम बहुल संभल में सपा को तगड़ा झटका लगा है। UTTARPRADESH उर्दू एकेडमी के पूर्व चेयरमैन हाजी आजम कुरैशी का सपा से मोहभंग हो गया। उन्होंने सपा की साइकिल से उतरकर बीजेपी का दामन थामने का फैसला कर लिया है। पीएम नरेंद्र मोदी की नीतियों से प्रभावित होकर आजम बीजेपी के साथ जुड़ने और मुस्लिमों को जोड़ने के लिए काम करेंगे। सपा प्रमुख अखिलेश यादव पर हमला बोलते हुए हाजी आजम कुरैशी ने कहा कि अखिलेश यादव अपने दफ्तर में बैठकर सिर्फ ट्वीट करने का काम करते हैं और मुसलमानों को बीजेपी से डर दिखा रहे हैं। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी की नीतियों से प्रभावित होकर बीजेपी में शामिल होने का फैसला किया है। बीजेपी में एक कार्यकर्ता के तौर पर वो शामिल होंगे और मुस्लिमों को पार्टी से जोड़ने का काम करेंगे। बता दें कि सपा के वरिष्ठ नेता हाजी आजम कुरैशी यूपी में साल 2002 से लेकर 2005 तक उर्दू एकेडमी के चेयरमैन पद पर रहे थे। इसके बाद साल 2012 के विधानसभा चुनावों में वो राष्ट्रीय लोकदल और कांग्रेस के गठबंधन से संभल सीट से चुनावी मैदान में उतरे थे, लेकिन इकबाल महमूद के आगे जीत नहीं सके। इसके बाद साल 2017 में उन्होंने समाजवादी पार्टी का दामन थाम लिया था। सपा में पांच साल रहने के बाद हाजी आजम कुरैशी का अखिलेश यादव से भी मोहभंग हो गया। अब उन्हें पीएम मोदी और योगी सरकार की नीतियां पसंद आ रही हैं। ऐसे में उन्होंने समाजवादी पार्टी का दामन छोड़ बीजेपी की सदस्यता लेने का फैसला किया है। आजम कुरैशी ने कहा कि समाजवादी पार्टी ने सिर्फ मुसलमानों को बेवकूफ बनाने का काम किया, लेकिन बीजेपी सरकार बिना भेदभाव के काम कर रही है।
आजम कुरैशी ने कहा कि वो बीजेपी में शामिल होकर एक बड़ी तादाद में मुस्लिमों को पार्टी में जोड़ने का काम करेंगे। मोदी योगी सरकार सबका साथ और सबके विकास के लिए काम कर रही है, जबकि सपा सिर्फ मुसलमानों को बीजेपी का भय दिखाकर वोट लेती है और उनके भले के लिए कोई काम नहीं करती। उन्होंने कहा कि अखिलेश यादव ने किसी भी मुसलमान को आगे बढ़ने का मौका नहीं दिया, ऐसे ही कांग्रेस भी मुसलमानों के साथ भेदभाव करती है। बता दें कि बीजेपी ने यूपी में पसमांदा यानी ओबीसी मुसलमानों को पार्टी से जोड़ने की मुहिम शुरू की है। पीएम मोदी ने ही पसमांदा मुस्लिमों पर बीजेपी को फोकस करने की बात हैदराबाद की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में कही थी। यही वजह है कि बीजेपी के साथ पसमांदा मुस्लिमों को जोड़ने का बीड़ा राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के उपाध्यक्ष रहे आतिफ रशीद उठा रहे हैं और दिल्ली से लेकर UPTAK में कार्यक्रम कर रहे हैं। हाल ही में आतिफ रशीद ने यूपी के रोहिलखंड के बरेली में पसमांदा मुस्लिमों की एक बड़ी बैठक की थी, जहां उन्होंने मोदी और योगी सरकार की नीतियों को रखा था। आतिफ रशीद कहते हैं कि यूपी में सपा, बीएसपी और कांग्रेस ने मुस्लिमों को सिर्फ ठगने का काम किया है, ना तो उनकी शिक्षा के लिए काम किया गया और ना विकास के लिए, जबकि बीजेपी सरकार में बिना भेदभाव के सभी के लिए काम किया जा रहा है। गरीबी मुस्लिम और हिंदू दोनों ही समुदाय में है और सरकार दोनों समाज के विकास के लिए काम कर रही है। ऐसे में जब से आजम कुरैशी के सपा में बीजेपी में आने की खबर सामने आई है, तभी से हंगामा बरपा हुआ है और हर सपा नेता का कहना है कि एक तरफ मदद का हाथ बढ़ाने का दावा करना और दूसरी तरफ साजिश करना बीजेपी की आदत बन गई है। बीजेपी की हकीकत अब खुलकर सामने आ रही है और जनता सब देख रही है। ब्यूरो रिपोर्ट, MEDIAHALCHAL.